माइन, माइन का मतलब होता है मेरा या फिर खदान। जैसे कि हम कहते हैं कि कोल माइंस, कोल माइंस मतलब कोयले के खदान। उसी पर देखिए ये लिखा है मिनट, तो इस इसका होता है सूक्ष्म या फिर मिनट, इसका उच्चारण मिनट हम कहते हैं, माइन्यूट है लेकिन इसका उच्चारण मिनट भी कहते हैं, मिनट तो घंटा मिनट, इसका मतलब मिनट होता है। उसके बाद देखिए mole, M O L E mole, mole का मतलब होता है तिल या फिर छछूंदर। तिल आपको पता है आपके शरीर में जो काला रंग का जो बीच बीच में आप देखे होंगे तिल पड़ जाता है, उसे हम तिल कहते हैं, काला निशान जो रहता है। उसी प्रकार से छछूंदर, चूहे का चूहे टाइप जैसा ही रहता है, लंबा मुंह वाला, उसे छछूंदर कहा जाता है। अब देखिए मोल्ड, मोल्ड का मतलब होता है सांचा और सांचे में डालना या फिर फफूंदी, आपको पता है फफूंद लग जाता है ब्रेड वगैरह में, उसे भी मोल्ड कहा जाता है। फिर देखिए मम्मी, मम्मी का मतलब माँ होता है, जिसे हम मम्मी कहते हैं, मम्मी का मतलब माँ, या फिर रसायनों द्वारा रखा गया शव। तो आपको पता है मिस्र के पिरामिड में जो पुराने शव को मसाला लगा के रखा जाता था, रसायन लगा के, उसे भी मम्मी कह, कहते हैं। नेल, नेल का पता है आपको, नाखून सभी जानते हैं। और कील, जो हम लोहे की कील जो हम हथौड़ी से गड़ाते हैं, उसे भी नेल कहा जाता है। नेट, नेट का मतलब होता है जाला, जाल या फिर वास्तविक असली। इसका नेट रेट क्या है हम पूछते हैं, नेट रेट इसका क्या है, वास्तविक इसका मूल्य क्या है, उसे ही नेट कहा जाता है। नॉवेल, नॉवेल आपसे को पता है उपन्यास, जैसे कि कहानी की बुक होती है पतली पतली, वैसी ही उपन्यास होती है, स्टोरी की बहुत मोटी बुक उपन्यास हो गई। नवीन यानी नया को भी नॉवेल कहते हैं। अपूर्व, ये भी नॉवेल है जो पहले कभी ना हुआ हो। उसके बाद देखिए ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का मतलब होता है वस्तु, किसी कोई वस्तु है उसे भी ऑब्जेक्ट कहा जाता है। आपत्ति करना, ऑब्जेक्शन कहना, जैसे हम कहते हैं किसी चीज़ में आपको यदि कोई परेशानी है तो उसे हम ऑब्जेक्शन कर, करना कहते हैं, तो वही ऑब्जेक्ट बना है उससे। ऑड, ऑड का मतलब होता है अजीब, बहुत ऑड बिहेव कर रहे हो, बहुत अजीब बिहेव कर रहे हो। उसी प्रकार विषम, विषम यानी जैसे कि हम बोलते हैं ऑड और इवन, जैसे तीन छः नौ, ये सभी ऑड संख्या है। उसी प्रकार से अनियमित होना, जो नियमित ना हो, जो हमेशा अपने काम में आ, सही से ना हो, आगे पीछे हो, उसे अनियमित कहते हैं। और देखिए आउटस्टैंडिंग, आउटस्टैंडिंग का मतलब होता है एकदम अच्छा, आपने बहुत ही अच्छा किया है, आउटस्टैंडिंग। और इसका एक और मतलब होता है बकाया, कुछ चीज़ बचा होता है तो उसे हम कहते हैं आउटस्टैंडिंग। ये आपका जो कॉमर्स वाले वो सभी जानते होंगे। इसी प्रकार से देखिए अफेंस, ऑफेंस का मतलब होता है अपराध करना या फिर आक्रमण करना, उसे अफेंस कहा जाता है। पार्क, पार्क आप सबको पता है उद्यान, गार्डन जिसे हम कहते हैं, या फिर गाड़ी को पार्क करना, जैसे हम कहते हैं गाड़ी पार्क कर दीजिए, तो इसका मतलब भी पार्क होता है। तो ये सभी आप जान गए। आगे देखते हैं पार्सल, पार्सल का मतलब आंशिक या फिर पक्षपाती, जो, जो आप बोलते हैं कि आप पार्सल हो जाते हैं, आप पार्सल बिहेव कर रहे हैं, तो उसका मतलब होता है पक्ष लेना, एक, एक किसी एक का पक्ष लेना। फिर देखिए पेशेंट, पेशेंट का मतलब होता है मरीज या फिर सहनशील। आप पेशेंट बना के रखिए बोलते हैं, सहनशील बना के मतलब सहनशील होइए, आप अपने धैर्य रखिए, उसे भी पेशेंट कहा जाता है। प्लांट, प्लांट का मतलब होता है पौधा, वनस्पति या फिर पौधा, एक ही मतलब है। और संयंत्र, संयंत्र यानी जो का, कारखाने वगैरह होते हैं, प्लांट में काम करते हैं, कौन से प्लांट में, तो वही प्लांट होता है। प्लॉट, प्लॉट का मतलब आप सभी को पता है, ज़मीन का टुकड़ा, प्लॉट जिसे हम खरीद के घर बनाते हैं, प्लॉट, या फिर कोई नाटक का कोई भाग है उसे भी हम प्लॉट कहा जाता है। षड्यंत्र रचना, किसी के खिलाफ साजिश रचने को भी प्लॉट कहा जाता है। पोस्ट, पोस्ट का मतलब होता है डाक, आपको पता है, डाकघर में जो भी चीज़ पोस्ट करते हो पोस्ट हो गया, डाक हो गया। पद, आप किस पोस्ट पे हैं उसे भी पोस्ट कहा जाता है, आपकी पोस्ट क्या है ये भी पोस्ट हो गया। पद, खंभा, खंभा को भी पोस्ट कहा जाता है। प्रॉम्प्ट, प्रॉम्प्ट का मतलब देखिए तत्काल यानी तुरंत या फिर उकसाना, किसी को प्रॉम्प्ट करना, किसी को उकसाना, ये हो गया। पल्स, पल्स का मतलब होता है नब्ज या फिर दाल, दाल को भी पल्स कहा जाता है। उसी प्रकार से रेस, रेस का मतलब होता है जैसे हम कहते हैं दौड़ लगाना, उसे रेस कहते हैं। कुल, आपका कुल क्या है वो भी रेस होता है। वंश, वंश को भी रेस कहा जाता है। उसी बात से रीजन, रीजन का मतलब होता है कारण, कोई कारण को रीजन, इसका रीजन बताइए आप, कारण बताइए। तर्क शक्ति, रीजन देना, तर्क करना, ये सभी रीजन में आता है। रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्ट क्या होता है प्रतिबिंब करना, किसी चीज का आपको जस्ट क्या होता है उसका अपोजिट, उसे प्रतिबिंब करना, रिफ्लेक्ट जो करता है उसे हम रिफ्लेक्शन कहते हैं। विचार करने को भी रिफ्लेक्ट कहा जाता है। रिफ्यूज, रिफ्यूज यानी अस्वीकार करना, मैं इसे रिफ्यूज करता हूँ, ये मुझे पसंद नहीं है, मैं इसे रिफ्यूज करता हूँ, तो अस्वीकार करना। कूड़ा करकट को भी, कूड़ा कचरे को भी रिफ्यूज कहा जाता है। रेस्ट, रेस्ट का मतलब होता है, यहाँ पे देखिए रेस्ट का मतलब होता है आराम करना, थोड़ा सा रेस्ट कर लीजिए, या फिर द रेस्ट यानी बाकी बचा हुआ, रेस्ट ऑफ द टीम कहते हैं बाकी जो बचा हुआ टीम में। उसी प्रकार से रेवोल्यूशन, रेवोल्यूशन का मतलब होता है क्रांति या फिर परिभ्रमण। यहाँ पे रेवोल्यूशन, रेवोल्यूशन आया है, इनके आने से बहुत बड़ी क्रांति आ गई है, तो इसे हम रेवोल्यूशन कहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। रिंग, रिंग का मतलब होता है बजना, बजाना, जैसे रिंग बज रहा है बोलते हैं हम, अंगूठी को भी रिंग कहा जाता है। रॉक, रॉक का मतलब होता है पत्थर या फिर हिलाना। और एक, एक आधुनिक संगीत है जिसे हम रॉक बैंड कहते हैं, वो भी रॉक उसका मतलब होता है। रोज, रोज का मतलब होता है गुलाब का फूल या फिर राइज का दूसरा रूप, राइज यानी होना यानी उगना और रोज यानी उगा, तो इस प्रकार से रोज सेकंड फॉर्म में राइज का। रंग, रंग यानी होता है रिंग का तीसरा रूप या फिर सीढ़ी के डंडे को भी रंग कहा जाता है। रिंग यानी बजना, रंग यानी बजा, तो ये हो गया आपका।
उसी प्रकार देखिए सैक, सैक का मतलब होता है बोरा या फिर काम से निकाल देना। सेफ, सेफ का मतलब होता है सुरक्षित या फिर तिजोरी, सेफ में रख दीजिए इसे, तिजोरी में रख दीजिए, या फिर आप स-, आप हमेशा सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। देखिए दोनों का मतलब अलग अलग है, लेकिन उसका वर्ड वही है। सैंक्शन, सैंक्शन का मतलब स्वीकृति देना, ये मुझे मेरी छुट्टी सैंक्शन कर दीजिए आप, उसे ही सैंक्शन कहा जाता है। दंड देना या फिर सजा देना भी सैंक्शन कहलाता है। सौ, सौ यानी होता है आरी, किसी चीज़ को काटने वाला, उसे आरी कहा जाता है। सी का दूसरा रूप भी सौ होता है, जैसे हम हमेशा पढ़ते हैं आई सॉ, ही सॉ, मैंने देखा, उसने देखा। सी यानी देखना और सौ यानी देखा। उसके बाद देखिए सिंक, सिंक का मतलब होता है डूबना या डुबोना, कपड़े को सिंक करके रखिए, डुबोइए, या फिर खोदना, जैसे कुआं को खोदते हैं तो उसे हम सिंक कहते हैं। उसी प्रकार से देखिए स्लाइट, स्लाइट का मतलब होता है दुबला या फिर कमजोर होना। किंचित यानी बहुत कम, स्लाइट मात्रा में। नगण्य यानी बहुत कम, अपमान करने को भी स्लाइट कहा जाता है। स्लिप यानी होता है फिसलना, कि मैंने स्लिप खा के गिर गया, कहीं स्लिप मत हो जाना। खिसक जाना, मेरी हड्डी स्लिप हो गई है, मतलब हड्डी खिसक गई है। पर्ची, मुझे इसका स्लिप दिखाई है, उसे पर्ची उसे कहते हैं। चिट, वही पर्ची चिट एक ही हो गया मान के चलिए, तो ये स्लिप हो गया। सेकंड, सेकंड का मतलब होता है दूसरा या फिर क्षण, सेकंड भर में बहुत जल्दी, उसे हम सेकंड कहते हैं। एक होता है सेकंड, दूसरा फर्स्ट आए हो, सेकंड आए हो, तो ये सेकंड अलग हो गया। एक सेकंड यानी मिनट का आपको पता है सौवा उसका भाग, जैसे एक सेकंड में जब हम बोलते हैं बहुत ही जल्दी। सेट, सेट यानी होता है संच, डूबना, सूरज को डूबने को हम सनसेट जैसे कहते हैं। निश्चित करना, भाई इसे आप सेट कर लो, निश्चित कर लो, उसी प्रकार से। सॉइल, सॉइल का मतलब होता है मिट्टी, सॉइल टेस्ट जो कहते हैं मिट्टी का टेस्ट। मैला करना को भी हम सॉइल कहा जाता है। सॉल्यूशन, सॉल्यूशन मतलब होता है हल करना है, फिर घोल, किसी चीज़ का सॉल्यूशन निकालना, हल करना किसी चीज़ का, हमें उसका हल निकालना, उसे भी सॉल्यूशन कहा जाता है। या फिर एक सॉल्यूशन तैयार कीजिए, घोल तैयार कीजिए, तो उसे भी सॉल्यूशन कहा जाता है। उसके बाद देखते हैं स्पेल, तो स्पेल का मतलब होता है स्पेलिंग लिखना, मंत्र या फिर जादू को भी स्पेल कहा जाता है। स्पोक, स्पोक का मतलब होता है स्पीक का दूसरा रूप, स्पीक यानी बोलना, स्पोक यानी बोला या फिर कहा। या फिर पहिए का जो आरा होता है, चक्के में जो लगा होता है लंबी लंबी, अ, लोहे की छड़ी, उसे भी स्पोक कहा जाता है। स्प्रिंग, स्प्रिंग यानी होता है बसंत ऋतु को स्प्रिंग ऋतु, स्प्रिंग कहा जाता है। झरना को भी स्प्रिंग कहा जाता है। और स्प्रिंग आपको पता है जो बहुत से खिलौने में, गाड़ी वगैरह में स्प्रिंग लगे होते हैं, जो दबाने से वापस नि-, वापस हो जाता है। उछलना, उछलने को भी स्प्रिंग कहा जाता है। स्टाफ, स्टाफ का मतलब होता है कर्मचारी, आपके कितने स्टाफ हैं आपके यहाँ पे ऑफिस में, उसे हम कर्मचारी कहते हैं। या फिर डंडा को या फिर छड़ी को भी स्टाफ कहा जाता है। स्टेज, स्टेज का मतलब होता है मंच।
रंगमंच या फिर चरण। रंगमंच, मंच तो आपको पता चल गया है, जहाँ पे प्रोग्राम वगैरह होता है उसे हम स्टेज कहते हैं, डांस वगैरह ऐसे करते हैं। और एक चरण यानी कौन से स्टेज में हो आप, किस चरण में हो, उसकी कैंसर कौन से स्टेज में पहुंच गई है, उसे भी स्टेज कहा जाता है। इसमें देखिए स्टर्न, स्टर्न का मतलब होता है गंभीर होना, सख्त होना। जहाज या नाव का पीछे का भाग, पार्श्व भाग मतलब पीछे का भाग को स्टर्न कहा जाता है। स्टिक, स्टिक यानी होता है छड़ी, डंडा या फिर लाठी। एक स्टिक का मतलब होता है चिपकाना, जैसे हम स्टिकर कहते हैं चिपकाने वाला, उसी से स्टिक बना है, तो छड़ी और चिपकाने वाला। स्टिल, स्टिल का मतलब होता है स्तब्ध, यानी एकदम एक ही जगह रुक जाना। स्टिल यानी वहीं पर खड़े रहना, उसे भी स्टिल कहा जाता है। अभी तक, स्टिल यानी अभी तक मैं, आई स्टिल यंग, मैं अभी तक जवान हूँ, उसे भी अभी तक जैसे। उसी प्रकार से स्ट्रिप, स्ट्रिप का मतलब होता है पट्टी या फिर किसी चीज़ को उतारने को भी स्ट्रिप कहा जाता है, जैसे कपड़े उतारना, स्ट्रिप। स्टफ, स्टफ का मतलब होता है पदार्थ, किसी आ, कोई वस्तु है, पदार्थ है, उसे हम स्टफ कहा जाते हैं। ठूस कर भरना, अच्छे से भर देने को भी स्टफ कहा जाता है। जैसे स्टफिंग कहते हैं किसी खाने वाने में स्टफिंग, जैसे बर्गर वगैरह में स्टफिंग करते हैं, उसे भी स्टफ कहा जाता है। फिर देखिए यहाँ पे आप सब्सटेंस, सब्सटेंस का मतलब होता है पदार्थ, द्रव्य या फिर तत्व या फिर सार को भी सब्सटेंस कहा जाता है। स्वालो, स्वालो का मतलब होता है निगलना, किसी चीज़ को गटकना। और एक पक्षी का नाम जो अबाबिल है उसे भी स्वालो कहा जाता है। टैप, टैप का मतलब होता है नल की टोटी, जो हम नल को घुमाते हैं, चालू करते हैं, उसे टैप कहा जाता है, नल। या फिर थपकी देना, किसी को सुलाते समय थपकी देते उसे भी टैप कहा जाता है। उसी प्रकार से देखिए टीयर, टीयर का मतलब होता है आंसू या फिर फाड़ना, आंसू तो आप समझ गए, फाड़ना किसी चीज़ को भी समझ गए। टेम्पल, टेम्पल का मतलब होता है मंदिर या फिर कनपटी, कान के कान के नीचे का भाग को कनपटी कहा जाता है। टेंस, टेंस का मतलब होता है तना हुआ, बहुत ज़्यादा टेंस है, बहुत ज़्यादा तनाव है मुझे, तना हुआ, बेचैनी, व्याग्र होना, ये सभी वही मतलब है। और एक टेंस आपको पता है काल्स, जो हम टेंस पढ़ते हैं, उसमें स्वेयर, स्वेयर का मतलब होता है कसम खाना या फिर गाली देना। आई स्वेयर यू, मैं तुम्हारी कसम खाता हूँ। टेबल, टेबल का मतलब होता है मेज, अब पता है टेबल जिसमें आप बैठ के खाते वाते हो, टेबल हो गया सामने रखिए। तालिका, गणित का ऐसे पहाड़ा का टेबल वगैरह होता है, उसे भी हम टेबल कहते हैं। ट्रेन, ट्रेन का मतलब रेलगाड़ी या फिर प्रशिक्षण देना, ट्रेनिंग देना, ट्रेन से ट्रेन बना है, आप मुझे ट्रेन कर दो, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप मुझे रेलगाड़ी कर दो, ट्रेन कर दो मतलब मुझे प्रशिक्षित कर दो इस चीज़ में, आप मुझे दौड़ने में ट्रेन कर दो, आप मुझे बैटिंग करने में ट्रेन कर दो, ये उसका मतलब है। ये आखिरी पेज देखेंगे, ट्रीट, ट्रीट का मतलब होता है बर्ताव करना, आप मेरे साथ कैसे ट्रीट कर रहे हैं, या फिर चिकित्सा करना, ट्रीटमेंट करना, उसे भी ट्रीट कहा जाता है। ट्रीटमेंट देखिए उसी प्रकार से बर्ताव या फिर चिकित्सा। ट्रंक, ट्रंक का मतलब देखिए पेड़ का तना, उसे हम ट्रंक कहते हैं, पेड़ का जो मोटा भाग होता है उसे हम तना कहते हैं, या फिर हाथी की सूंड को भी ट्रंक कहा जाता है। और एक ट्रंक होता है बक्सा, जो पेटी से थोड़ा बड़ा होता है ट्रंक, ट्रंक में सामान रख दो वो ट्रंक। तो देखिए तीन मतलब हो गया इसका। वॉच, वॉच आप सभी को पता है, देखना कि आई वॉच यू, मैं मैं तुम्हें देख रहा हूँ। नज़र रखना उस पर, उस पर वॉच, वॉच रखो, वॉच करो, उसे वॉच करो, उस पर नज़र रखो। घड़ी तो आप सभी को पता है, वॉच यानी घड़ी। उसी बात से विंड, विंड का मतलब होता है हवा या फिर लपेटने को भी विंड कहा जाता है। यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म का मतलब होता है एक समान।
या फिर वर्दी। तो वर्दी आप सभी को पता है, अलग अलग यूनिफॉर्म होता है सभी का। फिर अपराइट, अपराइट का मतलब होता है ईमानदार होना, सच्चा होना, सीधा या फिर खड़ा, ये सभी को अपराइट कहते हैं। सीधा खड़े होने का अपराइट भी कहते हैं। अटर, अटर का मतलब होता है उच्चारण करना या फिर पूरा। वाउंड, यहाँ पे वाउंड, इसे वुंड लिखा हुआ, वाउंड इसका उच्चारण होता है घाव या फिर जख्म, जख्म या घाव का यहाँ पर वाउंड कहा जाता है। विंड का दूसरा या तीसरा रूप भी वाउंड कहलाता है। तो देखिए यहाँ तक कंप्लीट हो गया। तो यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ होगा। मैं आपको अच्छे से दिखाता हूँ, आप स्क्रीनशॉट खींच लीजिए इसका। देखिए इसे आप पॉज करके स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, आपका बहुत काम आएगा। इसे आप स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, ये आपका बहुत काम आने वाला है। चाहे तो इसे आपको थोड़ा सा बड़ा करके दिखा देता हूँ मैं, इसे इस प्रकार से रख देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे। देखिए आप इसका स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, ये आपका काम आएगा। एक और दिखाता हूँ, ये भी आप स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, ये भी आपका काम आएगा। इसका भी आप स्क्रीनशॉट खींच लीजिए या फिर नोट कर लेंगे पॉज करके, यदि आपको नहीं आ रहा होगा स्क्रीनशॉट खींचना तो। और ये देख लीजिए, इसका भी स्क्रीनशॉट खींच लीजिए या पॉज करके लिख ली-, लिख लीजिए। ये आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। कभी भी ट्रांसलेट आप करेंगे बुक का या फिर आप कहीं पढ़ेंगे पुस्तक में या कहीं पर भी, तो आप यदि इसे भी आप देख लेंगे, आपके मोबाइल में ही होगा, आप देख लेंगे तो आपको उसका मीनिंग पता चल जाएगा। तो और बहुत सारे अगले वीडियो में बताने वाला हूँ कि उसकी स्पेलिंग तो क्या होगा, अलग-अलग होगी, लेकिन उच्चारण एक जैसे ही होगा। जैसे मैंने डियर का बताया, डी ए आर डियर यानी प्यारा, और एक D double E R deer यानी होता है हिरण। तो इस प्रकार के बहुत सारे शब्द मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वेट कीजिएगा, वीडियो भी जल्दी आने वाला है। बहुत सारी मेरी स्टोरी का ट्रांसलेशन तो मैं साथ ही साथ हमेशा कराते ही रहूँगा। तो आज की क्लास कैसे लगी आप बताएंगे, बड़ी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, बहुत आपके काम भी आने वाले हैं। यदि आप अच्छे से पढ़ाई करते हैं, सीरियस होकर पढ़ाई करते हैं, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है। यदि आप अपने भाई बहन या किसी को भी पढ़ाना चाहते हैं तो भी आपके लिए बहुत ही ये फायदेमंद होगा। तो आज की वीडियो कैसी लगी जरूर लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, बगल के बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि ऐसे ही बहुत सारी वीडियो मेरी हिंदी इंग्लिश व्याकरण संबंधी आती रहती हैं जो सबसे पहले आपको मिल सके। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।